Hey friends, welcome back to my channel. मैं हूं मेहनाज और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं डिलीशियस कचौड़ी के साथ खाए जाने वाले मसालेदार आलू की सब्ज़ी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे चार आलू लिए हैं जिनको उबालकर छीलकर रफली मैश कर लिया है। दो टमाटर की टमाटर प्यूरी ली है, इसको मैंने ग्राइंडर से ग्राइंड कर लिया था। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ग्राइंड कर ली है मिक्सर में। थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दू क्रश करके। आइए देख लेते हैं हमें कौन कौन से सूखे मसाले चाहिए। मैंने यहाँ पे क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च ली है, क्वार्टर टी स्पून अजवाइन ली है, एक टेबल स्पून सौंफ ली है, तीन से चार लाल मिर्चें ली हैं, एक टीस्पून ज़ीरा लिया है, दो टेबल स्पून धनिया सीड्स लिए हैं हमने, साबुत धनिया, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ली है। हम इन मसालों को रोस्ट करेंगे। आइए देखते हैं हमें कौन से पिसे हुए मसाले चाहिए इसके लिए। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, दो तेज़ पत्ते जिनको मैंने तोड़ दिया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर, दो हरी मिर्ची ली है जिनको मैंने ऐसे लंबा लंबा स्लाइस कर लिया है। नमक लेंगे स्वाद अनुसार। तो सबसे पहले हम इन साबुत मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे। तो चलिए इन्हें ड्राई रोस्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, इसमें हम सभी मसालों को डाल देंगे और इनको अच्छे से हम ड्राई रोस्ट करेंगे। हमें इनका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, बस जैसे ही इनका कलर हल्का सा चेंज हो, इनका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम इन मसालों को ग्राइंडर में दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सब्ज़ी बनाना। यहाँ पे मैंने पैन में दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, इसमें क्वार्टर टी स्पून ज़ीरा और थोड़ी सी हींग डालेंगे। ये मैं स्टार्टिंग में बताना भूल गई थी, आप इन दोनों चीज़ों को भी इस्तेमाल करें। और इन दोनों को अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। जैसे ही हमारा ज़ीरा और हींग भून जाएगी, इसमें हम डालेंगे ग्रेट करी हुई अदरक डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से भून लेंगे। तेज़पत्ता डालेंगे इसमें और हरी मिर्चें डालेंगे और अच्छे से इसको भूनेंगे। अब हम इसमें ग्राइंड करी हुई प्याज डालेंगे और अच्छे से प्याज को भूनेंगे। जब तक हमारी प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें प्याज को अच्छे से भून लेना है। ये देखिए प्याज जो है बस अच्छे से भून चुकी है इस टाइम पर। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। यहाँ पे मैंने दो टमाटर का इस्तेमाल किया है। अब हम इसमें सभी पिसे हुए मसाले डाल देंगे। मसालों को अच्छे से मिला लेंगे इसमें। जैसे ही मसाले मिल जाएंगे हम थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद जो मसाले हमने ड्राई रोस्ट किए थे उनको हमने हल्का दरदरा ग्राइंड कर लिया था मिक्सर में और उसको हम इसमें मिला देंगे इस टाइम पर। ये देखिए मसाले काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गए हैं तो हम इसमें एक टेबल स्पून पानी मिलाएंगे और मसालों को अच्छे से पकाएंगे। बीच-बीच में हमें जब भी पानी की ज़रूरत पड़ेगी हम इसमें एक एक टेबल स्पून पानी डालकर मसालों को अच्छे से भूनेंगे जब तक मसाले तेल छोड़ना स्टार्ट ना कर दें।
मसाले ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब हम इस टाइम पर इसमें आलू डाल देंगे। इन आलूओं को हमने रफली ऐसे मैश कर लिया था हाथों से ही। तो अब थोड़ा सा इसको मसाले में मिलाएंगे और अब हम इसमें एक कप भरकर पानी डालेंगे। आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे टोटल डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब हम सब्ज़ी को कम से कम पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे ताकि ये अच्छे से आलूओं में एब्जॉर्ब हो जाए। तो हमारी जो सब्ज़ी है वो अच्छे से पक चुकी है। इसको पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया मिलाएंगे और इसको अच्छे से चला देंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी है। तो चलिए अब हम सब्ज़ी को डिश आउट कर लेते हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी होती है। ये दिल्ली का एक फेमस स्ट्रीट फूड है, kachori aloo. आप इसको पूड़ी, कचौड़ी, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सबके साथ बहुत अच्छी लगती है।
आप इसको बनाएं और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि मैं आपके लिए कौन सी नई रेसिपी बनाऊं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।